Welcome to my channel और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Yaso Beauty Corner and vlogs. पिछले दो तीन दिन से जितनी भी क्लाइंट मेरे पास पार्लर पे आ रही हैं सर्विसेज के लिए, उनका सिर्फ एक ही सवाल होता है कि हमें freckles के लिए कोई क्रीम बताएं। हमारे फेस पे freckles हैं, इस वजह से हैं या किसी भी वजह से हैं, आप हमें इसका इसके लिए कोई क्रीम बताएं। तो उन सबको मैं सिर्फ यही कहती हूँ कि जब तक आपका hb पूरा नहीं होगा, मतलब आपकी खून की कमी पूरी नहीं होगी, आपकी ये freckles की जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ख़त्म नहीं होगी, कभी भी ख़त्म नहीं होगी। आप जितनी मर्ज़ी महंगी क्रीम लगा लें या आप इसके ऊपर जितना मर्ज़ी कोई वो टोटका आजमा लें, ये जब तक आपका इंटरनली ब्लड पूरा नहीं होगा आपकी freckles ख़त्म नहीं होंगी। इसलिए आज मैंने सोचा कि एक ऐसी वीडियो बनाऊं जिससे कि खून की कमी पूरी हो और आपके जो freckles हैं वो ख़त्म हो जाएं। Beetroot यानी कि चुकंदर एक ऐसा सैलेड है, या आप इसको कह लें कि ये एक ऐसा फ्रूट है जो कि खून की कमी को पूरा करता है। सबसे पहले मैं आपको चुकंदर के फ़ायदे बता दूं। सर्दियों के मौसम में चुकंदर जो है वो ज़रूर खाने चाहिए। चुकंदर खून की कमी को दूर करती है, ताज़ा खून बनाती है। जब खून बनता है तो ऑटोमेटिकली आपकी freckles ख़त्म हो जाती हैं। चुकंदर कॉन्स्टिपेशन को दूर करता है। जिन ख़वातीन के फेस पे बहुत ज़्यादा acnes निकलते हैं, इनके लिए चुकंदर बहुत ही मुफीद है। इवन के ये जो गर्ल्स सॉरी लेडीज़ को रसोलियाँ होती हैं वो भी इसको दूर करता है। यहाँ तक कि ल्यूकीमिया जैसी मोज़ी मर्ज़ में कच्चे चुकंदर खाने चाहिए, ये उसको भी ख़त्म करने में बहुत हद तक मदद देता है। चुकंदर की निस्बत चुकंदर के जो लीव्स हैं, चुकंदर के जो पत्ते होते हैं, इसमें ज़्यादा ग़िज़ाई अज्जा ज़्यादा होते हैं। पालक से ज़्यादा फौलाद और दीगर ग़िज़ाई अज्जा चुकंदर के पत्तों में पाए जाते हैं। जिन लोगों को पत्थरी की शिकायत हो, इन्हें ज़्यादा मिकदार में चुकंदर के पत्ते नहीं खाने चाहिए, क्योंकि इसमें जो है वो ऑक्जेलिक एसिड ज़्यादा होता है, जो कि नुकसान का सबब भी बन सकता है। इसके अलावा चुकंदर बहुत सारे फेस पैक के लिए भी यूज़ होती है। मतलब आपको जितनी भी स्किन प्रॉब्लम्स हैं उसके लिए फेस पैक बनाने में बहुत ज़्यादा मिकदार में ये यूज़ होती है। लेकिन आज की मेरी ये वीडियो चूँकि freckles पे है, तो मैं आपको इससे एक एनर्जी ड्रिंक बनाना बताऊंगी जो कि बहुत ही सिंपल है। इस ड्रिंक को पीने के बाद आपको जितनी भी खून की कमी की वजह से freckles हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। ये बहुत ही आज़मूदा टोटका है।
हमारी फैमिली में मतलब एक दो लड़कियों ने इसको यूज़ किया है और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है। सबसे पहले मैं आपको इसके इंग्रेडिएंट्स बता देती हूँ। सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो हमें चाहिए वो डेफिनेटली है beetroot. इसके साथ हमें चाहिए क्यूकम्बर यानी कि खीरा, और इसमें डालने के लिए हमें चाहिए होगी शक्कर या चीनी। मेरे पास इस वक्त शक्कर अवेलेबल नहीं है तो मैंने यहाँ पे चीनी ली है और इसी में मैंने थोड़ा सा सॉल्ट जो है वो मिक्स कर दिया है। इन सबको आपने एक ब्लेंडर में डाल के मिक्स कर लेना है पानी के साथ। एक गिलास पानी भी चाहिए होगा। तो इसको मिक्स करके और इसका जूस बना के मैं आपको इसकी फाइनल, ये जूस रेडी हो चुका है। आप देखिए इसकी फाइनल लुक कितनी ही खूबसूरत है। सबसे पहले तो beetroot का कलर आप देखिए, बहुत ही खूबसूरत कलर अल्लाह ताला ने इसको दिया है। एक गिलास रोज़ाना निहार मुँह इसको आपने पीना है तो एक ही हफ्ते में आपको इसका फ़र्क वाज़ेह महसूस होगा और एक माह के मुसलसल इस्तेमाल से आप जो है बिल्कुल फ़िट हो जाएंगे, आपका hb पूरा होगा और जितने भी आपको freckles का मसला है वो इससे इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आपने इसको लाजमी ट्राई करना है। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। हमारी वीडियो को लाइक करें, जो न्यू है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और डेफिनेटली हमारी वीडियो को शेयर करें।